Sunny Deol की पत्नी Pooja Deol उनसे उम्र में एक महीने बड़ी है। जी हाँ, दोनों के जो जन्म की साल है वो एक ही है। 1957 में Sunny Deol का जन्म हुआ और 1957 में ही उनकी पत्नी Pooja Deol का जन्म हुआ। आपको बता दें कि Sunny Deol की पत्नी का असली नाम लिंडा है। उन और बाद में उनकी जब उनकी Sunny Deol से शादी हुई तब उन्होंने अपना नाम बदल लिया। Sunny Deol की शादी उसी समय हो गई थी जब वो बॉलीवुड में लॉन्चिंग हुए थे। बॉलीवुड में लॉन्च होने के एक दो साल बाद उनकी शादी हो गई थी। कहा जाता है कि धर्मेंद्र ने अपने बेटे Sunny Deol की शादी अपने करीबी दोस्त कृष्णदेव महल, जो कि इंग्लैंड में रहते थे, उनकी बेटी लिंडा देओल से करवा दी थी। कहा जाता है ये शादी 1984 में हुई थी। लिंडा देओल और Sunny Deol की शादी को बहुत लंबे समय तक छुपा कर रखा गया क्योंकि Sunny Deol बॉलीवुड में लॉन्च ही हुए थे और उनकी शादी हो गई थी। ऐसे में Sunny Deol ने अपने करियर की खातिर इस शादी को छुपा कर रखा था। हालांकि बाद के दिनों में जब उनका अमृता सिंह से अफेयर शुरू हुआ था तो अमृता सिंह की मां रुखसाना सुल्ताना ने Sunny Deol के शादीशुदा होने का राज खोल दिया था। एक मैगजीन ने Sunny Deol के शादीशुदा होने का राज खोला था और तस्वीरें छापी थी और उसके बाद फिर Sunny Deol को भी कबूलना पड़ा था कि वो शादीशुदा है। जैसे ही Sunny Deol ने कबूल किया कि वो शादीशुदा है, उनका अमृता सिंह के साथ ब्रेकअप हो गया था। Sunny Deol की पत्नी लिंडा यानी Pooja Deol बहुत कम दिखती है। पब्लिक प्लेस पे आपने उनको बहुत कम देखा होगा, लेकिन साल 2023 में 18 जून को जब उनके बेटे करण देओल की शादी हुई तब वो अपने पति Sunny Deol के साथ नाचती हुई दिखी थी। यही नहीं, फैमिली फोटो भी जमकर वायरल हुए थे और तब लगा था कि Sunny Deol अपनी वाइफ के साथ हैप्पीली मैरिड हैं, उनके दो बेटे हैं। हालांकि कभी भी Sunny Deol और उनकी वाइफ को एक साथ देखा नहीं जाता। Sunny Deol अक्सर मनाली में हॉलीडेज के लिए जाते हैं, अक्सर उनके पिता या उनकी माँ या फिर उनके बच्चे उनके साथ होते हैं, लेकिन उनकी वाइफ लिंडा को वहां कम ही देखा गया है। हाल ही में Pooja Deol के बेटे करण देओल ने उनके साथ उनकी तस्वीरें शेयर की थी और ये तस्वीर सोशल मीडिया पे काफी वायरल हुई थी। इस तस्वीर में लिंडा यानी Pooja Deol बहुत खूबसूरत दिख रही थी और उनकी इस तस्वीर पर उनके देवर बॉबी देओल ने भी प्यार बरसाया था। आपको बता दें कि Pooja Deol की मम्मी ब्रिटिश हैं और वो हाफ ब्रिटिश हैं और उनके पिता पंजाब से थे। Sunny Deol के परिवार के मुझसे बिल्कुल वो अलग उनकी बातचीत है, हर चीज अलग है और बहुत कम वो बाहर निकलती हैं, ना तो बॉलीवुड की पार्टियों में जाती हैं, ना ही वो अपने पति के साथ कभी स्पॉट होती हैं। हाँ, लिंडा देओल के बच्चे जो हैं अक्सर उनके बर्थडे पे या मदर्स डे पर उनके साथ तस्वीरें शेयर करते हैं और वही दो चार तस्वीरें जो हैं देखने को मिलती रहीं, लेकिन बेटे करण देओल की शादी में वो खुलकर सामने आई। इससे पहले पल पल दिल के पास फिल्म जब रिलीज हुई थी और करण देओल का बॉलीवुड में डेब्यू हुआ था, तब भी लिंडा को देखा गया था और वो अपने बेटे की फिल्म देखने के लिए वहां आई थी। आपको ये बता दें कि वो बहुत कम लाइमलाइट में रहती हैं। यही नहीं, लिंडा एक राइटर भी हैं। उन्होंने यमला पगला दीवाना फिल्म की स्क्रिप्ट भी लिखी है और साथ में Sunny Deol की एक फिल्म आई थी हिम्मत, जो कि 1994 में आई थी। उस फिल्म में उन्होंने एक छोटा सा रोल भी किया था। हिम्मत फिल्म में Sunny Deol के साथ तब्बू और शिल्पा शेट्टी थी और इस फिल्म के गाने बहुत हिट हुए थे। लिंडा देओल ने खुद को हमेशा ही लाइमलाइट से दूर रखा। अब उनके दोनों बेटे करण देओल और राजवीर देओल बॉलीवुड में लॉन्च हो चुके हैं, लेकिन हालांकि दोनों का करियर पूरी तरह से सेट नहीं हुआ। करण देओल ने पहली फिल्म की, उसके बाद से उनको कोई फिल्म नहीं मिली। वहीं राजवीर देओल दोनों नाम की फिल्म में दिखे थे, लेकिन वो फिल्म सिनेमा घरों में चली नहीं।